स्वागत है आपका मेरे चैनल पर तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे देखिए थाल पोश देखिए इसका कितना डिजाइन कितना प्यारा है अगर आज आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे और समझ में आएं तो प्लीज में चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कीजेगा और मेरी वीडियो को लाइक कीजेगा और अगर आपको कोई भी दिक्कत या कोई भी परिशानी है तो आप कमेंट करके मुझसे पूस सकते हैं तो मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाइ करूँगी आपको बनाने में कोई दिक्कत आ रही है तो समझने में कोई दिक्कत आ रही है और डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्ट्राग्राम का लिंक भी है आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं आप इसे बड़ा भी बना सकते हैं और मैं आपको बताऊंगी कि आप इसको बड़ा भी कैसे करेंगे अगर आपको जैसे इससे ज़्यादा बड़ा चाहिए तो वो भी मैं आपको बताऊंगे वीडियो में कि आप इससे बड़ा कैसे बनाना है आपको तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं हम स्टार्ट करते हैं का रोचे का लूज होक कर लिया आ थिए हैं सबसे पहले हमम मैंजिक रिंग बनाएंगे मैं जुके म् मैंजिक रिंग बनाने के लिए आपको क्या करना है यह फिंगर्स के राउंड ऐसे crime नीचे से करोशे डालके इस वाले दागे को भाल लिए आना है और आपको क्या करना है तीन चेन बनानी है एक दो और तीन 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 बनाएं अब इसी रिंक के अंदर हमने डबल क्रोशिया बनाना है ग्यारा बार तो टोटल हमारे 12 डबल क्रोशिया हो जाएंगे कैसे देखिए जो यह हमने तीन चेन बनाई है इसको भी हम एक डबल क्रोशिया मानेंगे तो टोटल इन तीन चेन को मिलाके हमारे होने चाहिए 12 डबल क्रोशिया हो तो हम कर लेंगे देखिए चेन को भी काउंट करते हैं 1,2,3,4 डबल क्रोशिया हमने बना दी है टोटल होने चाहिए 12,5,6 साथ एक, दो, तिन, चार, पांच, छे, साथ और ये आठ नो दस ग्यारा और ये बारा, देखें, मैं काउंट करके दिखाते हूं आपको वन, टू, देखें वन, टू 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 और ये लास्ट वन जो हमने चेन बनाई थी, 12 अब हम इस रिंग को क्या करेंगे, छोटा कर लेंगे अब जो हमने पहले तिन चेन बनाई थी ना ये देखें, वान, टू, थ्री थर्ड वन में हम इसको स्लिप स्टिच कर लेंगे टाइट से स्लिप स्टिच किया अब इसी के उपर हमने तीन चेन बनाने है एक, दो, तीन और इसी जहां पर हमने ये तीन चेन बनाई यहीं पर एक डबल क्रोश्या बना लेंगे हम अब क्या करेंगे, एक चेन बनाएंगे फिन नेक्स्ट में जाएंगे फिर जो डबल क्रोश्या बनाया था, उसी के उपर हम दो डबल क्रोश्या बनाएंगे एक दो, फिर एक चेन बनाएंगे फिन नेक्स्ट के अंदर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे मलब हमने कैसे आगे पूरा इस राउंड कम्प्लीट करना है एक चेन और दो डबल क्रोशिया आप देखिए एक चेन ली आफिर नेक्स्ट में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे आपको पूरा राउंड कम्प्लीट कर लेना है एक चेन और हर स्टिच में दो-दो डबल कुश्य आपको बना लेने है यह देखिए यह राउंड मैंने कम्प्लीट किया है अब हम नेक्स राउंड की तरफ चलेंगे नेक्स राउंड में हमें क्या करना है जो थर्ड वाली चेन थी ना इसी के उपर स्लिप स्टिच करेंगे और फिर इसी के उपर तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन और जो इसी में हमने जो सेकिंड डबल क्रोश्य आ बनाया था इसके उपर हमने फिर से डबल क्रोश्य आ बनान के उपर एक ही डबल क्रोशिया बनाएंगे और जो इस सेकिन वाला है इसके उपर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे देखिए एक डबल क्रोशिया सेकिन के उपर दो डबल क्रोशिया फिर एक चेन लेंगे फिर आगे बढ़ेंगे पहले वाले के उपर एक ही डबल क्रोशिय और दूसरे के ऊपर, दो डबल क्रोशिया ऐसे हमें ये वाला round भी complete कर लेना है का एक चेनद बनाई फिर हमने आज़से आगे चलना है ये round complete कर लेना है जह दह़िए मैंने 3rd round भी complete किया है थर्ड रौन में हमां पास तीन है, एक मूल दब चे Nichts से पहले एक दो तीन सिकींड रौन में हमारे पास दो हैं, चेन से पहले तो आपको यह धियान लखना है यह लैस्ट में एक चेन बनाई और जो यह स्टार्टिक में तीन चेन बनाई थी ना थर्ड चेन में हम इसको slip stitch कर देंगे, यह देखिए, फीसी के उपर एक chain, एक, दो, तीन, अब हम फॉर्थ राउंड बना रहे हैं, तो देखिए हम कैसे बनाएंगे, फर्स्ट के उपर तीन चेन के उपर तीन चेन हो गई, सेकिंड में एक डबल क्रोशे के उपर एक डबल क् करेंगे, हम लास्ट में ही increase करेंगे, फिर एक chain बनाएंगे, फिर फर्स्ट डबल क्रोशे के उपर डबल क्रोशिया, दूसरे के उपर भी डबल क्रोशिया, और तीसरे के उपर दो डबल क्रोशिया, तो टोटल हमारे इस राउंड में फोर्थ राउंड है, तो एक में चार हो गई देखिए 1 2 3 4 तो ऐसे आपको यह वाला राउंड भी कंप्लीट कर लेना है आपको कोई कंफ्यूजन हो रही है तो आप मुझे निशी कमेंट करके भी पूछ सकते हैं देखिए अब हम चेन बनाएंगे एक के उपर एक इसके उपर भी एक लास्ट वन के उपर जो दो गोश यह तो ऐसे हम पुरा राउंड कंप्लीट कर लेंगे यह देखिए मैंने यह वाला राउंड भी कंप्लीट कर लिया है अब नेक्स राउंड करने के लिए हमें क्या करना है जो यह वन टू थ्री थर्ड चैन में पहले हम स्लिप स्टिच करेंगे और इसी के उपर तीन चेंज बनाएंगे एक, दो, तीन अब हम फिफ्ट राउंड कर रहे हैं तो देखिए फोर्थ राउंड में हमारे पास चार डबल क्रोशिय हैं ये देखिए वान, टू, थ्री और ये फोर्थ वन अब देखिए, नेक्स्ट वाले के उपर भी एक डबल क्रोशिया उससे नेक्स्ट के उपर भी एक डबल क्रोशिया और जो ये फोर्थ वन था, इसके उपर हम दो डबल क्रोशिया करेंगे तो ये हमारे पांच डबल क्रोशिया हो जाएंगे फिफ्ट राउंड में फिर एक chain बनाएंगे chain के उपर आपको chain ही बनानी है आपको एक chain का space ही लेना है सिफ देखे एक डबल क्रोशिया पहले के उपर दूसरे के उपर भी दो डबल क्रोशिया हम तीछरे के ऊपर भी एक डबल क्रोशिया जो लास्ट वन है इसके ऊपर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे तो ऐसे आपको ये वाला राउंड भी खटम कर लेना है और एक चेन आपको पूरा ये बना लेना है और आपको जितनी भी लेंद्थ चाहिए आप उतने ये round बनाते जाएए मैं आपको ऐसी 5, 6, 7, 8, 9, 10 करके दूँगी जो सिर्फ लास्ट वारा double crochet है उसके उपर आप दो-दो मलबस में ही increase बढ़ाते जाएए और सब पेक एक double crochet और chain के उपर chain तो मैं आपको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाती हूँ उसके बाद next further design हम बनाते है ये देखी मैंने इतना बड़ा कर लिया है मैंने ये 10 तक कर लिया है मैंने आपको I think 5 बताए थे 2, 3, 4, 5 यहां तक हमने किया था उसके बाद भी same हमने किया है तो आपको सिर्फ यही करना है जितना आपको यह length चाहिए अगर आप इससे बड़ा भी बनाना चाहिए तो आगया आप जो row करेंगे उसमें आप यहां पर आखरी वाले में double crochet बढ़ाते हुए जाए तो देखी अब यह हमारे 10 हो गए है यह हम 3rd chain में हमने slip stitch किया फिर जो next वाले double crochet है उसके ओपर भी हम slip stitch करेंगे और फिर इस वाले double crochet के ओपर हम 3 chain बनाएंगे एक, दो और तीन अब फिर next वाले double crochet के ओपर भी ऐसे ही double crochet बनाएंगे double crochet के ओपर double crochet बनाते वे जाएंगे आप यह देखिए यह जो एंडवल डबल क्रोशी है ना अब हमें इस पर नहीं बनाना हमें क्या करना है एक chain बनाएंगे और जो यह chain space है इसमें हम double crochet करेंगे यह देखिए इसमें हमारे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ हो गया ना यहां तक हमारे एक आगे हमने छोड़ दिया क्योंकि हमने यह देखिए यह तीन chain थी ना इसको तो हमने छोड़ दिया क्लिप स्टिच करके आये थे तो इसके उपर बनाया है और एक यहां से छोड़ दिया हमने अब फिर देखिए एक chain करके इस chain space में हमने double crochet बनाया फिर एक chain करेंगे यह next वाला छोड़ देंगे और सीधा second वाले पर हम double crochet के उपर double crochet बनाये फिर से देखिए double crochet के उपर हमने double crochet बनाया फिर 10 के हमने 8 कर देने हैं double crochet नीचे वाले में 10 double crochet थे तो इसमें हमारे 8 रह जाएंगे बस आपको last वाला छोड़ना है और सारे double crochet के बनाने देखिए last वाला आ गया है तो अब हम क्या करेंगे एक chain बनाई और इस chain space में double crochet बनाया फिर एक chain बनाई ये वाला double crochet छोड़ देना है और सीधा इस पर double crochet बनाना है तो ऐसे आप ये वाला round complete कर लीजे ये देखिए ये मैंने कर लिया है अब हमने देखिए next में क्या करना है हम लास्ट वाले पर आए थे लास्ट पर आके भी हमने इसके बीच में बनाया है अब हमने वान टू थ्री थर्ड वाले पर slip stitch किया फिर next पर भी slip stitch किया फिर इसी के उपर एक दो तीन और फिर से हर double crochet के उपर double crochet बनाते वे जाने एंड पर आ जाने आपको हर double crochet के उपर double crochet अगर आपको कोई confusion है तो आप मुझे comment करके भी पूस सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीज़ेगा देखिए लास्ट वाला आ गया है इसको हम छोड़ देंगे अब हम पहले हमने एक chain बनाई थी अब हम दो चेन बनाएंगे एक दो और जो यह इसमें अंदर double crochet बन बनाएंगे एक दो तीन और फिर से हम यहीं पर डबल क्रोश्या बनाएंगे और फिर से हम दो चेन बनाएंगे एक दो और यह छोड़ देंगे यह वाली यह वाला डबल क्रोश्या और इसी दा इसके ओपर हम डबल क्रोश्या बनाएंगे डेख़े कोई बात नहीं मैं आपको एक बार फिर से बताती हूं डबल क्रोशे के उपर डबल क्रोश्य करते चलेंगे हर डबल क्रोशे के उपर डबल क्रोश्य इस राउंड में आए थिंग हमारे पास छे डबल क्रोशिया हो जाएंगे, सबसे पहले हमारे 10 थे, जब हमने स्टार्ट किया, फिर उसके बाद हमने 8 हुए वो, देखिए, यह 10 वली रो थी न, उसके बाद जब हमने एक छोड़ा हो, एक छोड़ा तो इसमें 8 थे, अब इसमें 6 होएंगे, मैं आपको दिखाऊंगी, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, अब हम दो चेन बनाएंगे, एक, दो, यह लास्ट वाला हमने छोड़ दिया, और फिर जो हमने चेन स्पेस के ओपर डबल क्रोशिया बनाए था, इसी के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, और फिर इसी के ओपर तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन और फिर देखें इसी फिर दुबारा से ये round complete कर लेने देखिए इस तरह से हमारा डिजाइन आएगा जब हम आएं यहां से हमने पहला छोड़ा यहां से दिखाती हूँ आपको मैं हमने पहला छोड़ा फिर देखे छे ये 1, 2, 3, 4, 5, 6 बन गी लास्ट वन छोड़ा फिर जो ये डबल क्रोश है चेन स्पेस में था आसमें डबल क्रोश है बना है डबल क्रोश है के पर तीन चेन और उसी पर डबल क्रोश है फिर दो चेन लेगे हम नेक्स्ट में आए फर्स्ट वन को छोड़ा सेकिंड से बनाना स्टार्ट कर दिया तो देखे कुछ इस तरह से हमारा डिजाइन आया तो ऐसे आप ये राउंड भी कंप्लीट कर लीजे ये देखिए ये वाला राउंड भी कंप्लीट होगया आप नेक्स राउंड में जाने के लिए हमने क्या करना है फिर नेक्स पर भी पर फिर सिलिप स्टिच किया और फिर सी के ऊपर एक दो तीन देखिए नीचे हमारे वन टो त्री फोर फाइव सिक्स थे उसे निचे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ थे तो अब हमारे कितने बनेंगे डबल क्रोशी के उपर डबल क्रोशिया फिट डबल क्रोशिया फिट डबल क्रोशी के उपर डबल क्रोशिया यह हमारा लास्ट रहा गया तो हमारे देखिए इसमें छे थे तो इसमें हमारे उपर चारी बनेंगे अब हमने एक चेन लेनी है यह लास्ट वाला छोड़ा इसमें इसको भी छोड़ा और जो यह हमारा ऐसे यह triangle shape में बनाया नहीं जो हमने इसके उपर डबल क्रोश्या तीन चेन डबल क्रोश्या लिया था इसी के अंदर हमने दस बार डबल क्रोश्या बना ले है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और दस यह देखें दस डबल क्रोश्या होगी हमारे अब एक chain करी इसको भी skip कर देंगे इसको भी छोड़ देंगे और इसको भी छोड़ देंगे और फिर second पर आ जाएंगे हम उसके उपर हमने डबल क्रोश्या यह देखें कुछ ऐसे बनेगा हमारा फिर देखें फिर से सेम वैसे डबल क्रोश्या के उपर डबल क्रोश्या करते वह यह छोड़ देंगे यहाँ पर एक chain बनाएंगे और इसके अंदर हम 10 डबल क्रोश्या कर देंगे फिर एक chain बनाके यह भी छोड़ देंगे और यह भी छोड़ देंगे फिर यहां से सेम तो सेम आपको ऐसे यह वाला राउंड भी कम्प्लीट कर लेना है देखिए मैंने यह वाली रो भी कम्प्लीट कर लिए मलब यह वाला राउंड भी कम्प्लीट कर लिए अब नेक्स राउंड में चलने के स्टिच करेंगे जैसे हम करते आ रहे हैं इसी के ऊपर तीन चेन बनाएंगे एक दो कि अब नेक्स्ट के ऊपर डबल क्रोशिय बनाएंगे कि यह देखिए यह दस थे दस के बाद जबने घटाने शुरू किये तो यह आठ रह गए थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, आठ के बाद छे, छे के बाद चार और अब इसमें सिफ दो अब यह लास्ट वाले इसको नहीं हम करेंगे इसके बाद हम एक चेन लेंगे चेन लेने के बाद जो यह हमने जो यह दस डबल क्रोशिया करें थे न तो इन पर हम वर्क करेंगे देखिए डबल क्रोशिय एक चेन बनाई डबल क्रोशिय के ओपर डबल क्रोशिया फिर एक चेन फिर निक्स डबल क्रोशे के ओपर डबल क्रोशिया फिर एक चेन ऐसी आपको सब डबल क्रोशे के ओपर डबल क्रोशे करना है बस उनके बीच में एक चेन बनानी है एक चेन और एक डबल क्रोशिया एक चेन एक डबल क्रोशिया फिट चेन फिट डबल क्रोशिया ऐसे दस डबल क्रोशिया बनाने हैं लेकिन दस डबल क्रोशिया के बीच में एक एक चेन बनानी है यहां पर हम नीर सिफ डबल क्रोशय बनाए थे 10 और यहां पर हम 10 डबल क्रोशय बना रहे हैं लेकिन एक डबल क्रोशय चेंड डबल क्रोशय चेंड डबल क्रोशय चेंड ऐसे हम कर रही है I think आपको समझ आ रहा होगा यह देखिए यह मैंने सारे डबल प्रोशी के उपर दस के उपर दस बनाएं आप एक चेन बनाएंगे बाद में और यह जो चेन स्पेस है नहीं जाली है इसको हम छोड़ देंगे और इस फर्स्ट को भी छोड़ देंगे सेकिंड पर बनाएंगे सीधा फिर निक्स्ट पे बनाएंगे फिर यह लास्ट वाला छोड़ देंगे एक चेन बनाएंगे और फिर से यह छोड़ देंगे जाली और सीधा इसके उपर डबल क्रोशे के उपर डबल क्रोशे तो ऐसे हमें पूरा अपना यह राउंड कंप्लिट कर लेना है डबल क्रोशे चे इसे पूरा कर लेनाय दिएफिउंध चेन के साथ और फिर यह पहला छोड़ देनाय फिर यहां से आपको समझा रहा होगा तो ऐसे आपको यह वाला round complete कर लिए यह मैं ऑला राउंड भी complete कर लिया कि अब हम लाक राउंड करेंगे लाक करने के लिए हमें किया करना है कि यह जो पहली तीन है इसमें स्लिप स्टिच करेंगे कि सेम जो हम करते हुए आ रहे हैं कि और फिर जो नेक्स्ट ने यह एक कि इस पर हम कि सिंगल क्रोशिय बना देंगे कि एकका अच्छा घया दे cel की देखिए कम स्टिधे, ने इस पर सिंगल क्रोशियदा कीस्स बनाएब कोई चेन ने कना हमें डिरेक्ट जो यह देखिए यह वाले आ गए इस पर हम क्या करेंगे डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया किया, तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई, और ये देखिए, इसके नीचे, ये, ये स्पेस है न, इसमें से ऐसे निकाला, लूप पे हमारे दो आए, दोनों को एक साथ, ऐसे निकाला, ये देखिए, कुछ इस तरह का डिजैन बन जेगा, मैं दुबार आपको दिखाती हूँ, फिर हम नेक्स डबल क्रोशिया पर जाएंगे, जो बीच में चेन है, इसमें हमें वर्क नहीं कर कि आपको ऐसे ये दो मिलेंगे, इन में से ऐसे निकाला, लूप के ओपर दो ये आए, स्टिचिस, हुक के ओपर दो लूप आए, इनको एक साथ निकाला, जैसे हम सिंगल क्रोशिय में निकालते हैं, और ये देखिए, कुछ इस परकार से हमारा डिजाइन बना है, दुबा दो, तीन, और ये देखिए, ये देखिए, कुछ ऐसे हमारा डिजाइन बन जाएगा, तो आप यहां तक बना लीजे, नाइन तक, जो नो डबल क्रोशिय हैं, फिर मैं आपको आगे बताते हूं, मैं आगे कैसे चल लाएं, ये देखिए, ये मैंने नो बना लिए, नो डब नो बनाएं, अब चुल, लास्ट वाला डबल क्रोशिय हैं, तेंथ वन वाला, दसवा, उसके ओपर सिफ हम डबल क्रोशिय बनाएंगे, डिजाइन नहीं बनाएंगे, सिर्फ डबल क्रोशिय बनाया, अब हम नेक्स्ट में चलेंगे, ये देखिए, ये दो हैंना हमारी, इ नेक्स्ट वाले में चल देंगे, फस्ट बन में इधर से, फिस पे एक, दो, तीन चेन बनाई, फिर से वो डिजाइन, फिर नेक्स्ट में चल देंगे, हम एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, और फिर डिजाइन, फिर देखे, कुछ ऐसे हमारे, सारा आपको ऐसी राउंड कर लेना है, जब आप एंड पे आओगे, तो टेंथ लास्ट वन वें एंड पे नहीं बनाना, फिर इन दोनों के उपर एक सिंगल क्रोश है, क्या मतलब इस सेकेंड वालने वालने पे सिंगल क्रोशे बना देना, फिर से आप बनाने लग जाना, बस आपको ध्यान लगना है, जो लास्ट वन है, उसके ओपर डिजाइन नहीं बनाना, ऐसे आपको पूरा राउंड कम्प्लीट कर लेना है, यह देखे, यह मैंने सारा पूरा राउंड कर लिया है, आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी होगी, तो अच्छे लगी है, तो प्लीज में चैनल को जुरू सब्सक्राइब कीज़ेगा, और अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है, कोई समझ नहीं आया, तो आप कमेंट करके मुझसे पूर सकते हैं, और अगर आपने मुझसे कुछ किस्टमाइज कराना है, तो आप इंस्टाग्राम पे आप मुझे डियम कर सकते हैं, और इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, थैंक्स पर वोचिंग,